हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। मैं आज आपके साथ एक स्लीव का बहुत ही सुंदर डिज़ाइन लेकर आई हूँ। ये जो डिज़ाइन है आप मैचिंग सूट में बनाएंगे तो बहुत ही सुंदर लगता है। आप एक कलर में भी इसको बनाकर रेडी कर सकते हैं। इसे बनाने का जो तरीका है वो सबसे आसान वाला मैं आपके साथ शेयर करूँगी। तो यहाँ पे कई बार ऐसा होता है कि बाजू हमने कटिंग करी है तो उसके सेंटर में जोड़ आ जाता है। अगर जोड़ नहीं भी आता है तो आप इस डिज़ाइन को फिर भी बना सकते हैं, लेकिन ज्वाइंट ना दिखे तो इस डिज़ाइन को हम बनाएंगे तो बहुत ही परफेक्ट लगेगा। तो यहाँ पे बाजू की कटिंग हमने कर ली है, सेंटर में हमारा जोड़ है और यहाँ पे एक कपड़ा लिया है, इस पट्टी ली है हमने बॉटम वाली। ये कपड़ा है जो दो इंच चौड़ाई का हमने ले लिया है, ये हमारी बॉटम के साथ का है। इसको हमने इस तरह स्टिच कर लेना है। इस तरह स्टिच करने के बाद इसको हम सीधा करेंगे। ये जो गैप है इसके अंदर का, ये एक इंच का है टोटल, बाकी का हमारा बाहर की तरफ है। इस तरह कोई भी पेन, पेंसिल या फिर कोई आप सिलाई वगैरह ले सकते हैं, उसकी हेल्प से इसको सीधा कर लीजिए। सीधा करने के बाद आपने इसको प्रेस करना है। इस पट्टी को आप थोड़ा सा लंबा बना लीजिए अगर आप गले और बाजू में सारे डिज़ाइन को कंप्लीट करना चाहते हो। सीधा करने के बाद जो सेंटर की सिलाई है उसको आपने इस तरह रखना है, बीचों बीच रख के इसको प्रेस कर लेना है। सिलाई साइड में नहीं होनी चाहिए, बिल्कुल बीच में होनी चाहिए। इस तरह इसको रखते हुए हम प्रेस कर लेते हैं। और यहाँ पे हमने एक न्यूज़पेपर या फिर कोई भी पेपर ले लेना है और उसकी जो अंदर की चौड़ाई है वो हमने डेढ़ इंच रखनी है। इसकी चौड़ाई को हम डेढ़ इंच रख लेते हैं और बाहर भी थोड़ा-थोड़ा मार्जिन रखेंगे। तो इस पट्टी की हमने टोटल जो डोरी है उसकी इस तरह छोटी-छोटी पट्टियाँ कट कर लेनी है। ये जो पट्टी की लंबाई है हमने दो इंच रखी है, दो-दो इंच की हम सारी पट्टियाँ कट कर लेंगे और यहाँ पे अब इसको इस पैटर्न के ऊपर स्टिच कर लेंगे। ये जो हमारा न्यूज़पेपर है इसकी जो लंबाई है बाजू के हमने बराबर रखी है। सबसे पहले हमने इस तरह एक पट्टी को जोड़ लेना है। इस तरह हम एक पट्टी को इस तरह स्टिच करेंगे और इसके बिल्कुल साथ मिलाते हुए, गैप बिल्कुल नहीं देना है, इसके बिल्कुल साथ साथ रखते हुए हम इन सभी पट्टियों को जोड़ लेते हैं। इस पूरे पैटर्न पे हमने इसी तरह इनको सिल लेना है और सिलने के बाद फिर मैं आपको दिखाऊंगी। यहाँ पे जो पट्टी की चौड़ाई है वो कम या ज़्यादा आप कर सकते हैं अपने हिसाब से। और बस इसको रखना आपने बिल्कुल बराबर है, एक दूसरे के साथ मिलाते हुए रखना है, एक दूसरे के ऊपर नहीं रखना है, बिल्कुल साथ मिलाकर रखेंगे और मार्जिन इसके बीच में बिल्कुल नहीं होना चाहिए। इसको मैं रेडी करके दोनों साइड से सिलाई लगाकर आपको दिखाती हूँ।
अब लीजिए, ये पैटर्न हमारा बनकर रेडी हो गया है। अब हमने इसको स्लीव के ऊपर जोड़ना है। स्लीव को हमने इस तरह सीधा रखा है और पैटर्न को हम इस तरह उल्टा रखेंगे। उल्टा रखने के बाद हम इस सिलाई के ऊपर बिल्कुल सिलाई लगाएंगे। जहाँ पे हमने पहले सिलाई लगाई है पैटर्न की, उसी सिलाई के ऊपर बिल्कुल इसको स्टिच कर लेंगे और नीचे का गैप भी हम बिल्कुल मेंटेन करके रखेंगे। इस सिलाई को हमने सीधा लगा लेना है और दूसरी तरफ हम बाजू का दूसरा हिस्सा इस तरह जोड़ लेंगे और इसका गैप भी हम सेम रखेंगे। तो लीजिए, ये हमारी इस तरह सिलाई लग चुकी है। एक दबाव की सिलाई लगा देंगे दोनों साइड में। दबाव वाली सिलाई को हम डबल भी कर सकते हैं। अब हमने इस न्यूज़पेपर को निकाल देना है। जो भी पेपर हमने लगाया है, पेपर एक्स्ट्रा है तो इसको हम निकाल कर और यहाँ पे एक डबल सिलाई लगा देंगे, जिससे ये पैटर्न हमारा बिल्कुल सेट हो जाएगा और बाहर की तरफ बिल्कुल नहीं आएगा। और यहाँ पे जो एक्स्ट्रा हमारा डोरी वाला कपड़ा है उसको भी कट कर देते हैं, फिनिशिंग कर देते हैं। तो लीजिए, अब हम इसको आगे से भी फोल्ड कर देंगे। फोल्ड करने के बाद इसके आगे हम एक छोटी सी लेस लगाएंगे। अब हमने इसे फोल्ड कर लिया है आगे से। तो मेरे पास ये ट्रायंगल वाली लेस है, लेस आप कोई भी लगा सकते हैं। मुझे ये पसंद आई है तो मैं इसके आगे लगा देती हूँ। एक तो इसका डिज़ाइन बन जाएगा और ये देखने में बहुत ज़्यादा सुंदर लगती है। तो लीजिए, इसको मैं इसके आगे लगा देती हूँ। तो ये हमारी बाजू अब बनकर रेडी हो गई है। अब हमने इसके अंदर डिज़ाइन बनाना है। जो हमारा बीच का हिस्सा है उसके अंदर डिज़ाइन बनाएंगे। तो यहाँ पे आप सिलाई लगाकर इसको रेडी कर लोगे। तो इसके अंदर डिज़ाइन बनाने के लिए मैंने सुई में धागा डाल दिया है। फोर लेयर का हमने धागा डालना है और यहाँ पे मोती भी ले लेंगे। मोती का डिज़ाइन हम बनाते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले हम एक टाँका लगाएंगे और इस पट्टी को तीन बार हमने टाँका लगाते हुए इस तरह खींचकर एक और टाँका लगा के बंद कर देना है। तो इस तरह हमारी एक बो बन जाएगी। जैसे बो होती है फ्रॉक्स के अंदर, उस तरह का ये बन जाएगा। अब इसके अंदर हम एक मोती डाल लेंगे। यहाँ पे मोती आप अपनी पसंद का कलरफुल भी डाल सकते हैं, मैंने वाइट यूज़ किया है। अब हम अगले वाले हिस्से में भी सेम वैसे करेंगे। तीन जगह टांका लगाएंगे, एक पहले, एक बीच में, एक बिल्कुल एंड पे, और फिर दोबारा से इस टांके को लगाते हुए इस तरह स्टिच कर देंगे। मोती फिर दोबारा डाल देते हैं और इसी तरह हमने इसको रेडी कर लेना है। पूरी बाजू को रेडी करके मैं आपको दिखाती हूँ ये डिज़ाइन हमारा कैसा बनेगा। तो लीजिए, ये डिज़ाइन हमारा कंप्लीट हो गया है। इसी तरह मैंने दूसरी बाजू भी बनाकर रेडी कर ली है और अब इसे हम फोल्ड कर लेंगे। फोल्ड करके जितना घेरा आपने रखना है उतना रख लीजिए और इसको फिटिंग की सिलाई लगा दीजिए।
फिटिंग की सिलाई लगाने के बाद हम इसको स्लीव को अटैच कर लेंगे शर्ट के अंदर और फिर मैं आपको शर्ट रेडी करने के बाद आपको दिखाती हूँ। ये बहुत ही परफेक्ट हमारा डिज़ाइन बनकर रेडी हुआ है। इसका जो प्लाजो है और इसके गले का डिज़ाइन है वो मैंने ऑलरेडी अपलोड कर दिया है, आप चैनल पे जाके देख सकते हैं। वहाँ पे इसकी पूरी कटिंग और स्टिचिंग का तरीका मैंने शेयर किया है। तो लीजिए, यहाँ पे ये डिज़ाइन हमारा बनकर तैयार हो गया है। आपको कैसा लगा है, वीडियो आपको पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा जो यहाँ पे नए आए हैं, और अपने फ्रेंड के साथ शेयर कीजिएगा। आपको अगर और भी कोई डिज़ाइन चाहिए होता है तो आप हमें बता सकते हैं, हम उस पर वीडियो ज़रूर बनाएंगे। इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी का बहुत-बहुत धन्यवाद।